कुणाल जल्द से जल्द ऑफिस पहुंचाना चाहता था। वो निशा से इतने दिन से बात करने की कोशिश में था, लेकिन वो निशा कहाँ है ये भी नहीं जान पाया। कुणाल बहुत स्पीड से गाड़ी चलाते हुए ऑफिस पहुंच जाता है और जल्दी से अपनी पर्सनल लिफ्ट से अपने फ्लोर पे चला जाता है। निशा इस वक्त अपने काम में बिजी थी। मीरा उससे बात करना चाहती थी, लेकिन निशा ने उसे लंच टाइम में बात करेंगे कहकर काम में बिजी हो गई थी। कुणाल जब लिफ्ट से बाहर आता है तो वो सीधा अपने केबिन की तरफ जाता है, क्योंकि उसके केबिन जाने से पहले निशा का डेस्क आता था। जब वो निशा को वहाँ अपने काम में बिजी देखता है तो उसका मन करता है कि वो निशा को अपनी बाहों में भर ले, लेकिन वो ऐसा कुछ भी ना करते हुए खुद के इमोशंस को कंट्रोल कर अपने केबिन में जाए हुए निशा को ऑर्डर देने के लहजे में बोलता है, मिस निशा आप मेरे केबिन में आइए। कुणाल की आवाज़ सुन निशा झट से ऊपर देखती है तो कुणाल उसे अपने केबिन की तरफ जाता हुआ दिखाता है। निशा कुणाल को ऑफिस में देख हैरान रह जाती है क्योंकि निशा ने कुणाल का शेड्यूल देखा था तो कुणाल आज ऑफिस नहीं आने वाला था। निशा खुद के इमोशंस कंट्रोल कर कुणाल के पीछे उसके केबिन में जाने लगती है। उसका दिल जोरों से धड़क रहा था। निशा डोर पे नॉक कर अंदर जाती है और डोर बंद करती है कि तभी कुणाल उसकी कमर में हाथ डाल उसे अपनी बाहों में भर लेता है। कुणाल को अब जाके इतने दिनों से सुकून मिला था। कुणाल के ऐसे अचानक खींचने से निशा शौक रह जाती है। कुणाल निशा को अपनी बाहों में भर आंखें बंद करता है। थोड़ी देर ऐसे ही रहने के बाद कुणाल अपनी डीप आवाज में बोलता है, तुम्हें नहीं पता मैंने तुम्हें कितना मिस किया। निशा की को कुणाल की बात सुन उस दिन जो कुणाल ने कहा वो याद आता है कि उस दिन कुणाल ने रिया से क्या कहा था। निशा कुणाल की बाहों से निकलने की कोशिश करते हुए उसे पीछे धकलने की कोशिश करती है, लेकिन कुणाल से उसे टाइट हग किया था। निशा कुणाल को जोर का झटका देती है और बोलती है, छोड़िए मुझे सर, ये आप क्या कर रहे हैं? निशा के ऐसे कुणाल को दर बोलने से कुणाल की पकड़ निशा पर ढीली हो जाती है। तो निशा कुणाल की बाहों से दूर हो जाती है। कुणाल निशा को तरफ देख कंफ्यूजन में बोलता है, क्या कहा तुमने? सर, तुम तो मुझे सर नहीं बोलती, फिर आज क्यों? मैं जानता हूँ। डॉट डॉट विस्मयादिबोधक चिन्ह विस्मयादिबोधक चिन्ह विस्मयादिबोधक चिन्ह उद्धरण चिन्ह। कुणाल आगे कुछ बोल पाता कि निशा अपना हाथ दिखाते हुए बोलती है, हम ऑफिस में हैं और हम यहाँ बॉस और एम्प्लॉय है तो हमें यहाँ वैसे ही रहना है। निशा के ऐसे बोलने से कुणाल निशा को कमर से पकड़ अपने तरफ खींच उसकी आंखों में देख बोलता है, बीवी पहले तुम मेरी बात सुनो, मैंने उस दिन वैसे क्यों कहा ये मुझे तुम्हें बताने तो दो।
कुणाल की आँखों में इस वक्त सच्चाई दिख रही थी। निशा कुणाल की आँखों में खोने लगी थी, तभी वो कुणाल से अपनी नजरें हटा लेती है और बोलती है, मुझे कोई एक्सप्लेनेशन नहीं चाहिए और मैंने तुम्हें कुछ नहीं कहा। मुझे पता है हमारी शादी सिर्फ तुम्हारी फैमिली की रेपुटेशन बचाने के लिए हुई है और मैं तुम्हारी सब्स्टिट्यूट। डॉट डॉट विस्मयादिबोधक चिन्ह उद्धरण चिन्ह। निशा इससे आगे कुछ बोल पाती इससे पहले कुणाल निशा की होठों पर अपने होठ रख वाइल्डली किस करने लगता है। वो निशा को किस कम और बाइट ज्यादा कर रहा था। कुणाल के किस में गुस्से के साथ नाराजगी भी थी। वो निशा को किस में अपना गुस्सा दिखा रहा था। निशा पहले तो कुणाल से स्ट्रगल करती है, लेकिन फिर थोड़ी देर बाद वो कुणाल को जो वो करना चाहता है वो करने देती है। कुणाल को जब एहसास होता है कि निशा अब शांत हो चुकी है, वो धीरे से निशा के होठों को छोड़ देता है और फिर उसके होठों को अपने अंगूठे से सहलाते हुए बोलता है, अब मेरी बात सुनो और फिर जितना गुस्सा करना है उतना करना, लेकिन मुझसे दूर जाने की सोचना भी मत। तुम मेरी बीवी हो और तुम मेरे पास ही रहोगी। इतना बोल कुणाल निशा को अपनी बाहों में लेकर सोफे पे बैठ जाता है। निशा कुणाल की गोद से उठकर सोफे पे बैठना चाहती थी, लेकिन कुणाल उसके कमर को टाइटली पकड़ता है और उसे बोलता है, ये तुम्हारी पनिशमेंट है, मुझे खुद से पूरा एक वीक दूर रखा, इसीलिए तुम पूरे एक महीने के लिए ऐसे ही मेरे पास मेरे आंखों के सामने होगी। मैं तुम्हें दूसरा मौका नहीं देना चाहता मुझसे दूर जाने का। कुणाल निशा को ऐसे ही अपने गोद में बिठा के उसके चेहरे पर आए बालों को पीछे करते हुए प्यार से बोलता है, मुझे उस दिन रिया से वो सब कहना पड़ा क्योंकि जब रिया शादी से भाग गई थी तब मैंने उसे ढूंढने के लिए इन्वेस्टिगेट किया था, तब कुछ बातें सामने आई थी। उसने मुझसे प्यार करने का नाटक क्यों किया और उसे ये सब किसने करने के लिए कहा, ये सब जानना है और मैं ये सब उसे अपने पास रखकर ही पता लगा सकता हूँ और इसीलिए उसे मैंने उस दिन ये सब कहा। तुम चाहोगी तो भी मैं तुम्हें डाइवर्स नहीं लेने दूंगा और नहीं कभी मैं तुम्हें खुद से दूर करूंगा। एक बात हमेशा याद रखना, हमारी शादी कैसे भी हुई हो तुम मेरी बीवी हो और हमेशा तुम ही मेरी बीवी रहोगी। लेकिन कुछ दिन तुम्हें ऐसे ही मुझसे गुस्सा करने का नाटक करना होगा, लेकिन तुम घर छोड़ कहीं नहीं जाओगी। कुणाल एक साथ सब कुछ बोल देता है और फिर निशा को देखता है जो कि बहुत मासूम लग रही थी। वो कुणाल को देख रही थी, उसकी आंखों में पानी था। कुणाल निशा की आंखों का पानी पोंछ उसकी आंखों पे किस कर बोलता है, क्या तुम्हें ट्रस्ट है अपने हस्बैंड पर? कुणाल के ऐसे पूछने से निशा कुणाल को देखने लगती है और कुणाल भी निशा को आशा भरी निगाहों से देख रहा था।
निशा थोड़ी देर कुणाल की आंखों में देखती है, उसे कुणाल की आंखों में खुद के लिए बहुत सारा प्यार और विश्वास दिख रहा था। निशा कुणाल के एक गाल पर अपना हाथ रख उसकी आंखों में देखते हुए बोलती है, मुझे मेरे हब्बी पर पूरा विश्वास है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि तुम उसे रोज जाकर चिपको, ये मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूंगी। निशा के कुणाल को हब्बी बुलाने से कुणाल बहुत खुश हो गया था। वो निशा को अपनी बाहों और टाइट पकड़ते हुए बोलता है, वैसे तुम्हारे मुंह खुद के लिए हब्बी बहुत अच्छा लगता है, तो आज से तुम मुझे हब्बी ही बोलोगी और मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मेरी बीवी जेलेस है। कुणाल के ऐसे बोलने से निशा मुंह बनाते हुए कुणाल का कॉलर पकड़ उसे अपनी तरफ खींच थोड़े एटीट्यूड से बोलती है, तुम सिर्फ मेरे हो और तुम पर सिर्फ मेरा हक है, इसीलिए तुम्हारे पास आने का हक सिर्फ मुझे है, किसी और को अपने पास आने दिया तो दोनों छोड़ूंगी नहीं मैं। निशा की ऐसी बातें और खुद पर ऐसे हक जताते देख कुणाल को बहुत अच्छा लगता है और वो निशा के चेहरे पर आ रहे बालों को उसके कान के पीछे करते हुए बोलता है, हम, अब लग रहा है मेरी बीवी वापस आ गई है। कुणाल के ऐसे बोलने से निशा उसे घूरने लगती है। कुणाल निशा के नाक को पिंच करते हुए बोलता है, तुम ऐसे पाउट बना के मुझे देखोगी और इतनी क्यूट लगोगी तो मैं खुद को रोक नहीं पाऊंगा, और वैसे भी तुमने मुझे खुद से एक वीक दूर रखा है, याद रखना इसका हिसाब मैं आज रात से ही लूंगा। कुणाल की ऐसी बातें सुन निशा का चेहरा लाल होने लगता है। निशा कुणाल के चेस्ट पे मरते हुए बोलती है, तुम कितने बेशर्म हो। तो कुणाल हंसते हुए बोलता है, मेरा ये साइड सिर्फ मेरी बीवी के लिए है। कुणाल के ऐसे बोलने से निशा फिर से शर्म से लाल हो जाती है। निशा कुणाल की बाहों से निकलने लगती है तो कुणाल उसे ऐसे बिठाते हुए अपनी सर्द आवाज में बोलता है, ऐसे ही बैठी रही थोड़ी देर, मैंने तुम्हें बहुत मिस किया है। कुणाल के ऐसे बोलने से निशा बोलती है, तुम्हें काम नहीं करना है क्या, और मुझे भी काम है। कुणाल निशा का गाल सहलाते हुए बोलता है, मैं तुम्हें ऐसे ही मेरे गोद में बिठा के काम कर सकता हूँ, और रही तुम्हारे काम की बात तो तुम आज कोई काम नहीं करने वाली हो, तुम यही मेरे पास बैठने वाली हो। इतना बोल कुणाल निशा को ऐसे ही अपने बाहों में लिए उठकर अपने चेयर पर जाकर बैठ जाता है और फिर मीरा को कॉल कर बताता है कि कोई भी उन्हें डिस्टर्ब न करे और किसी को भी अंदर आने ना दे। निशा समझ जाती है कि कुणाल उसे नहीं छोड़ने वाला है, इसीलिए वो भी कुछ नहीं बोलती और कुणाल की बाहों में बैठी रहती है। वहीं दूसरी तरफ मीरा आरव मैसेज कर बताती है निशा आज ऑफिस आई है। मीरा का मैसेज पढ़ते ही आरव झट से रिप्लाई देता है, क्या सच में? तो जिससे कहो कि वो हम सब आज मिलने वाले हैं और क्या उसकी इंजरी ठीक हुई है।
आरव का मैसेज पढ़ मीरा रिप्लाई देती है हाँ वो अब ठीक है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो आज हमसे मिल पाएगी क्योंकि बॉस ने उसे अभी तक केबिन से बाहर तक नहीं आने दिया है और लगता है कि वो आज उसे अपनी नज़रों से दूर नहीं जाने देंगे। निशा के ऐसे जाने से सबसे ज़्यादा वो अपसेट थे। इस पर आरव कोई रिप्लाई नहीं देता। आरव का रिप्लाई न आता देख मीरा थोड़ी अपसेट हो जाती है। इस एक वीक में दोनों अच्छे फ्रेंड्स बन गए थे, लेकिन मीरा के मन में आरव के लिए फ्रेंड्स से ज़्यादा फीलिंग्स थी और उसे लगता था कि ये गलत है क्योंकि आरव उसे एक अच्छा दोस्त मानता है, लेकिन उसे नहीं पता कि आरव के मन में भी उसके लिए एक स्पेशल कॉर्नर है। मीरा अपने ख्यालों में ही थी कि उसका मैसेज टोन बजती है। मीरा अपना फ़ोन दिखाती है तो आरव का मैसेज आया था। मीरा झट से मैसेज ओपन कर देखती है तो आरव ने उसे लंच के लिए पूछा था। मीरा कोई रिप्लाई दे पाती उससे पहले आरव का दूसरा मैसेज आता है, वो ऐसा था, लंच के टाइम रेडी रहना, मैं तुम्हें लेने आऊँगा, तुम्हारे ऑफ़िस के नीचे हम लंच पर जा रहे हैं और तुम मुझे ना नहीं बोल सकती। आरव का ऐसा मैसेज देख मीरा के चेहरे पर अपन आप ही स्माइल आ जाती है। वो आरव को मैसेज करती है, ठीक है मैं रेडी रहूँगी। आप आने के बाद मुझे मैसेज कीजिए, मैं नीचे आ जाऊँगी। इस पर आरव उसे ठीक है बोलता है। इसके बाद मीरा स्माइल करते हुए अपने काम में बिज़ी हो जाती है। कुणाल का केबिन। निशा कुणाल की बाहों में बैठे बोर हो रही थी तो कुणाल उसे हेडफोन और मोबाइल देता है तो निशा गाने सुनते हुए कुणाल के चेस्ट पे अपना सिर रख आँखें बंद करती है। उसे गाने सुनना अच्छा लगता था और ऐसे कुणाल की बाहों में और भी अच्छा लगता है। निशा की ऐसे देख कुणाल के भी चेहरे पर एक सुकून बाहरी मुस्कान आ जाती है। निशा गाने सुनते हुए ही सो गई थी और कुणाल उसे अपने बाहों में लिए ही अपने काम में बिज़ी था कि तभी उसका फ़ोन बजाता है। कुणाल की फ़ोन की आवाज़ सुन निशा की आँखें खुल जाती है। कुणाल और निशा एक साथ फ़ोन की स्क्रीन की तरफ़ देखते हैं। स्क्रीन पर रिया का नाम शो हो रहा था। ये देख कुणाल निशा की तरफ़ देखता है। निशा तो फ़ोन की ही देख रही थी, वो वैसे ही कुणाल को फ़ोन उठाने के लिए बोलती है। कुणाल फ़ोन रिसीव कर स्पीकर पर डालता है तो कुणाल के बोलने से पहले उधर से रिया की आवाज़ आती है, कुणाल, क्या तुम बिज़ी हो? अगर नहीं तो क्या हम साथ में लंच कर सकते हैं? मैं अकेले लंच नहीं करना चाहती। रिया की बात सुन निशा कुणाल की तरफ़ देखती है तो कुणाल भी उसे ही देख रहा था। निशा कुणाल से कुछ नहीं बोलती और उसके चेस्ट पर सिर रख आँखें बंद करती है। कुणाल निशा को टाइट हग करते हुए थोड़े कड़क लहजे में रिया से बोलता है, मैं आज थोड़ा बिज़ी हूँ तो तुम्हारे साथ लंच नहीं कर पाऊँगा और डिनर भी नहीं, तुम मेरा इंतज़ार मत करना और खाना खाकर रेस्ट करो, कल तुम्हें डिस्चार्ज मिल जाएगा। इतना बोल कुणाल रिया की कोई बात सुने बिना कॉल काट देता है।
निशा कुणाल को ही देख रही थी। कुणाल उसे ऐसे खुद को देखने से उसके नाक के टैप करते हुए बोलता है, तुम मुझे ऐसे क्यों देख रही हो? मैंने तुम्हें कहा ना मुझे कुछ उसके साथ अच्छे से बिहेव करना होगा। कुणाल के ऐसे बोलने से निशा अपना मुँह बनाते हुए बोलती है, मैंने कहा कुछ कहा, मैं तो बस ये पूछना चाहती थी कि वो हॉस्पिटल में क्यों है। कुणाल निशा का सवाल सुन मुस्कुराते हुए उसे छेड़ने के अंदाज में अपने आवाज में शरारत लिए बोलता है, क्या तुम्हें उसकी फिक्र हो रही है? कुणाल के ऐसे पूछने से निशा क्यूट फेस बनत हुए बोलती है, मैं भला उसकी फिक्र क्यों करूँ जो मेरे हब्बी को मुझसे दूर ले जाने की कोशिश कर रही है। मैं तो बस ऐसे ही पूछ रही थी। निशा की बातें सुन कुणाल निशा के होठों को किस करते हुए प्यार से बोलता है, वैसे मुझे मेरे बीवी की ये पजेसिव साइड बहुत अच्छी लगी। तुम ऐसे बहुत ही क्यूट लग रही हो, मन कर रहा है कि तुम्हें ऐसे ही देखते रहूँ। कुणाल की ऐसे बातें सुन निशा हमेशा शर्म से लाल हो जाती है। कुणाल निशा पर अपना इतना असर देख मुस्कुराते हुए बोलता, उसके कानों में अपनी गर्म साँसें छोड़ते हुए बोलता है, तुम जो मेरी बातों पे इतनी रिएक्ट करती हो वो भी मुझे बहुत पसंद है। निशा कुणाल की चेस्ट में अपना सिर छुपा लेती है। निशा की ये क्यूट हरकतें कुणाल के दिल को सुकून पहुंचती है। निशा फिर से सीरियस होकर कुणाल से पूछती है, तुमने बताया नहीं निशा हॉस्पिटल में क्यों है? तो कुणाल निशा को देखते हुए बोलता है, तुम्हें सच में जानना है? तो निशा हाँ में सिर हिला देती है। कुणाल के पूछने से निशा बड़े मासूमियत से अपना सिर हाँ में हिला देती है। तो कुणाल निशा को बताने लगता है, जब तुम उस दिन ऑफिस से चली गई तब मैं तुम्हारे पीछे आने लगा था, लेकिन तभी रिया चक्कर आ गया और वो नीचे गिर गई। तो मैं उसे ऐसे ही यहाँ अपने ऑफिस में नहीं छोड़ सकता था, जबकि मुझे मालूम था वो नाटक कर रही है। मैंने उसे यही सोफे वो बिठाया और पानी पिलाया, लेकिन उसने अपनी तबीयत ज़्यादा बिगड़ने का नाटक किया तो मुझे उसके नाटक में शामिल होते हुए उसे हॉस्पिटल ले जाना पड़ा। उस दिन मैं उसकी वजह से घर भी लेट आया था और जब आया तो तुम घर ही नहीं आई थी। उस दिन से जब भी उसे मुझे अपने पास बुलाना होता है वो ऐसे ही बीमार होने का नाटक करती है। कुणाल के ये सब बताने के बाद निशा तो कुणाल को एक टक देखे जा रही थी और फिर थोड़ी देर बाद वो कुणाल से बोलती है, तुम ऐसे लड़की से प्यार कैसे कर सकते हो? कितनी बड़ी नौटंकी है वो। निशा के ऐसे बोलने से कुणाल उसे घूर कर देखने लगता है। कुणाल के ऐसे घूरने से निशा उससे अपनी आँखें चुराते हुए बोलती है, ऐसे क्या देख रहे हो, मैं सच ही बोल रही हूँ। तो कुणाल बोलता है, तुम्हारी कुछ ज्यादा ही जबान नहीं चल रही। निशा इसके आगे कुछ नहीं बोलती है और अपने पेट पर हाथ रख बोलती है, लंच टाइम हुआ है, मुझे भूख लगी है।
वही दूसरी तरफ़ मीरा अपने काम में बिज़ी थी तब उसे आरव मैसेज आता है। मीरा मैसेज खोल देखती है तो उसमें आरव ने कहा था कि वो पाँच मिनट में ऑफ़िस नीचे आ जाएगा तो मीरा को उसने नीचे बुलाया है। आरव का ये मैसेज देख मीरा जल्दी से अपना पर्स और मोबाइल लेकर कंप्यूटर को ऑफ़ कर नीचे जाने लगती है। वो जल्दी से लिफ्ट लेकर ग्राउंड फ्लोर पर आकर कंपनी के एंट्रेंस चली जाती है। आरव पहले ही मीरा वहाँ वेट कर रहा था। मीरा जल्दी से उसके पास जाती है तो आरव मीरा के लिए कार का डोर ओपन करता है। मीरा कार में बैठ जाती है और फिर आरव भी दूसरी तरफ़ से आकर कार में बैठ जाता है और फिर कार स्टार्ट कर वहाँ से जाने लगते हैं। कार में दोनों शांत बैठे दोनों क्या बोले समझ नहीं आ रहा था। आरव पहले बोलने के पहल करने का सोच वो मीरा से बोलता है, क्या निशु अब भी अपसेट थी? उसका मूड कैसा था? आरव के ऐसे पूछने से मीरा बोलती है, वो ठीक थी और उसका मूड भी ठीक था। मीरा के ऐसे बोलने से फिर दोनों चुप हो गए। मीरा आरव से बोलती है, तुम दोनों एक दूसरे को बहुत अच्छे से जानते हो। तो आरव स्माइल करते हुए बोलता है, हम बचपन से एक दूसरे को इतने हैं और वो मुझे मेरी छोटी बहन के जैसे ही है। तो मीरा बोलती है, तुम सबकी बॉन्डिंग बहुत ही अच्छी है। आरव बोलता है, तुम अब साथ में रहोगी तो तुम भी हम सब में शामिल हो जाएगी। आरव के ऐसे बोलने से मीरा उसे देखती है। आरव सामने देख रहा था। दोनों ही शांत थे। ऐसे ही उनकी कार एक रेस्टोरेंट के पास पहुँच जाती है और दोनों बाहर आते हैं। आरव ने पहले ही एक टेबल बुक की थी। मीरा और आरव अपने लिए ऑर्डर देते हैं और अपना ऑर्डर आने का वेट करने लगते हैं। आरव बात को आगे बढ़ाते हुए बोलता है, तुम अपनी फैमिली के साथ यहाँ नहीं रहती तो तुम्हारी फैमिली कहाँ रहती है और तुम्हारे फैमिली में कौन कौन है? आरव के ऐसे पूछने से मीरा थोड़ी मायूस हो जाती है और फिर धीरे से बोलती है, मैं अनाथ हूँ इसीलिए मेरी फैमिली में कोई नहीं है। मीरा के ऐसे बोलने से आरव को भी थोड़ा बुरा लगता है। वो मीरा का टेबल पे जो हाथ था उस पर अपना हाथ रख बोलता है, मैं हूं ना, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा। आरव के ऐसे बोलने से मीरा अपनी आँखों में आँसू लिए उसे देखती है तो आरव उसके आँसू पोंछ देता है। तभी उनका ऑर्डर आ जाता है। आरव वेटर को उनका खाना टेबल पर रख जाने को बोलता है। उस वेटर के जाने के बाद आरव मीरा को खाना सर्व कर खुद के लिए भी ले लेता है। फिर दोनों लंच करने लगते हैं, बीच बीच में बातें करते हुए हंसने लगते हैं। आरव और मीरा अब एक दूसरे के साथ काफी कंफर्टेबल फील करते हैं।
वही कुणाल के केबिन में निशा के भूख लगने की बात सुन कुणाल अमित को कॉल कर खाना लाने के लिए बोल देता है और फिर निशा के माथे पे किसकर उसे प्यार से बोलता है, थोड़ी देर में खाना आ जाएगा, तब तक ऐसे ही बैठी रहो, मैं मेरा थोड़ा काम करता हूँ। तो निशा फिर एक बार उसके चेस्ट पर अपना सिर रख बैठ जाती है। निशा कुणाल के शर्ट के बटन के साथ खेलते हुए कुछ सोचने लगती है। उसे कुछ याद आता है तो वो कुणाल से बोलती है, कुणाल तुम्हें कब पता चला रिया तुम्हें धोखा दे रही है? निशा का सवाल सुन कुणाल जो अपना काम कर रहा था वो बीच में रोकते हुए निशा को देखने लगता है और फिर थोड़ा सीरियस होकर बोलता है, रिया के शादी से भाग जाने के बाद मैंने मेरे इन्वेस्टिगेटर को रिया के बारे में इन्वेस्टिगेट करने के लिए कहा था, तब उसने रिया के पास्ट के बारे में भी इन्वेस्टिगेट किया और उसके कॉल रिकॉर्ड्स भी चेक किए थे। तब उससे पता चला था कि वो अक्सर एक नंबर पर कॉल करती और वो नंबर मेरे एक अपोनेंट का था, इसीलिए मुझे उस पर शक होने लगा और फिर उसे मैंने रिया के बारे में सब पता करने के लिए कहा तो मुझे पता चला कि रिया बहुत सारे ऐसे लोगों को जानती है जो मुझे बर्बाद करना चाहते हैं। बस अब मुझे पता करना है कि उसने ऐसा क्यों किया। कुणाल की सारी बातें सुन निशा गुस्से और नफरत से बोलती बोलती है, मैं उसे छोड़ूँगी नहीं, उसने तुम्हें धोखा दिया और फिर से तुम्हें मुझसे छीनने आई, इसे लगता है मुझे उसे बताना होगा कि निशा से टकराने का अंजाम क्या होता है। निशा को ऐसे गुस्सा करते देख कुणाल उसके नाक को पिंच करते हुए बोलता है, बीवी आजकल तुम्हारे नाक पर बहुत गुस्सा रहने लगा है और इस गुस्से में बहुत ही क्यूट लग रही हो। कुणाल के ऐसे बोलने से निशा उसे घूरते हुए बोलती है, तुम टॉपिक क्यों बदल रहे हो? अगर वो तुम्हारे आसपास रहे तो मैं खुद को संभाल लूँगी, लेकिन वो तुमसे चिपकने की कोशिश करेगी और तुम उसे खुद से दूर नहीं करोगे तो मैं तुम दोनों को नहीं छोड़ूँगी। कुणाल निशा की बात पर कोई जवाब दे पता उससे पहले डोर नॉक होता है, जिसे सुन निशा कुणाल की गोद से उतरने लगती है, लेकिन कुणाल उसे पकड़ते हुए अपने कड़क अंदाज में कम इन बोलता है। कुणाल की बुलाने के बाद अमित उनका पार्सल लेकर आता है और उसे सोफे के सामने वाली टेबल पर रख अपना सिर नीचे रखे हुए उन दोनों को ग्रीट कर केबिन से बाहर चला जाता है। कुणाल निशा को ऐसे ही उठाकर सोफे पे लेकर आता है और दोनों के लिए एक ही प्लेट में खाना निकल निशा को खिलाने लगता है। निशा आज खुद को हेल्पलेस महसूस कर रही थी। आज कुणाल उसे छोड़ने के लिए तैयार नहीं था। निशा खुद के मन में सोचती है, आज से मैं कुणाल पे गुस्सा भी करूँ तो उससे दूर नहीं जाऊँगी, नहीं तो वो पागलों की तरह मुझसे चिपके रहेगा। यही सोचते हुए निशा कुणाल के हाथों से खाना खाने लगती है और बीच बीच में उसके हाथ उसी के मुंह की तरफ ले जाते हुए उसे खिलाने लगती है। दोनों ऐसे ही एक दूसरे के साथ प्यार से लंच करने लगते हैं।
पूरा दिन एक दूसरे के साथ बिताने के बाद कुणाल और निशा रात को एक अच्छे से रेस्टोरेंट में डिनर कर अपने विला चले जाते हैं। कुणाल और निशा को ऐसे साथ में आते देख विला की मेड बहुत खुश हो जाती है। क्योंकि जब से निशा यहाँ से गई थी कुणाल हमेशा गुस्से में रहता या फिर छुप ही रहता, वो ज़्यादातर विला आता ही नहीं था, ऑफ़िस में ही रहता था। निशा को आते देख एक मेड खुशी से बोलती है, मैम आप आ गई। हमने आपको बहुत मिस किया। आप इतने दिन नहीं थे तो विला बिल्कुल खाली लग रहा था। उस मेड के ऐसे बोलने से निशा सिर्फ़ मुस्कुरा देती है। और कुणाल मन में सोचता है, मेरे आने जाने से इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता और निशा के जाने से इनको घर बिल्कुल सुना लगता है। लेकिन कुणाल इनको ऐसे निशा को रिस्पेक्ट करते देख बहुत अच्छा लगता है। निशा सबसे अच्छे से थोड़ी देर बात करती है। कुणाल पहले ही रूम में फ्रेश होने गया था। निशा थोड़ी देर बाद रूम में जाती है तो देखती है कि कुणाल पहले ही शॉवर लेकर अपने पजामे में काम करते सोफे पे बैठा था। निशा भी आकर सीधा बाथरूम में चली जाती है और फिर शॉवर लेकर अपने पजामा पहन बाहर आती है और अपने बाल सुखाते हुए ड्रेसिंग टेबल की तरफ़ जाती है, तभी पीछे से कुणाल आकर उसके हाथ से टॉवल लेकर उसके बाल पोंछने लगता है। निशा कुणाल को मिरर से देखने लगती है। कुणाल बहुत ध्यान से निशा के बालों को सुखा रहा था। उसके बालों को सुखाने के बाद कुणाल निशा को अपने बाहों में उठा लेता है और उसे लेकर बेड पे लिटा देता है। निशा कुणाल को बड़े ध्यान से देख रही थी। कुणाल भी निशा की आँखों में देखने लगता है और ऐसे ही देखते हुए कुणाल की नज़र निशा के होठों में चली जाती है। निशा के लाल होठ देख कुणाल का गला सूखने लगता है। वो धीरे धीरे निशा के होठों की तरफ़ बढ़ने लगता है। कुणाल अपने गर्म होठ निशा के होठों पर रख देता है। कुणाल के होठों का एहसास पाकर निशा की आँखें अपने आप बंद हो जाती है और वो भी कुणाल को किस करने लगती है। कुणाल निशा के होठों को किस करते हुए लीक के साथ बाइट भी करता है। कुणाल के बाइट करने निशा के मुँह से आह निकलती है। तो कुणाल इसका फ़ायदा उठाते हुए अपनी टंग निशा के मुँह के अंदर डाल उसे किस करने लगता है। निशा कुणाल के किस खोने लगती है, दोनों ही एक दूसरे को कितना मिस किया वो अपने किस से बयां कर रहे थे। ऐसे किस करते हुए कब दोनों के कपड़े उनसे अलग होकर ज़मीन पर पड़े उनको मालूम नहीं होता और दोनों एक दूसरे के प्यार में खो जाते हैं। कुणाल आज निशा को छोड़ने के लिए तैयार नहीं था। आधी रात तक निशा को प्यार करने के बाद भी कुणाल का मन नहीं भरा था, लेकिन निशा पूरी तरह थक चुकी थी। थकान की वजह से उसकी आँखें बंद हो रही थी। जब कुणाल निशा को इतना थका हुआ देखता है तो उसके ऊपर से हटकर बाजू में सोता है और उसे अपनी बाहों में ले लेता है।
फिर उसके माथे पे किस कर उसे गुड नाइट विश करता है। निशा नींद में ही उसके चेस्ट पर किस कर अपनी आँखें बंद कर लेती है। निशा के ऐसे करने से कुणाल के चेहरे पर एक स्माइल आ जाती है और वो भी अपनी आँखें बंद कर लेता है। उसे जल्द ही नींद आ जाती है। दोनों आज एक दूसरे की बाहों में बहुत दिनों बाद सुकून से सोए हुए थे। अगली सुबह जब निशा की आँखें खुलती है तो वो खुद को कुणाल की बाहों में पाती है। कुणाल पहले ही उठ चुका था लेकिन निशा की की आँखें खुलती हुई देख अपनी आँखें बंद कर सोने का नाटक करने लगता है। निशा अपनी आँखें खोल अपना सिर ऊपर कर देखती है तो कुणाल को सोता हुआ पाती है। कुणाल सोते हुए भी बहुत हैंडसम और डैशिंग लग रहा था। निशा तो कुणाल को सोते हुए देख उसके चेहरे में खो जाती है। वो धीरे से अपने हाथ से कुणाल के चेहरे को सहलाने लगती है। निशा के ऐसे करने से कुणाल को कुछ होने लगता है, लेकिन वो खुद को कंट्रोल करता है। वो जानना चाहता था कि निशा आगे क्या करेगी। निशा कुणाल के चेहरे को सहलाते हुए उसको होठों को अपने अंगूठे से सहलाती है और आगे झुककर उसके होठों को चूम लेती है। जैसे ही वो पीछे होने लगती है तो कुणाल उसकी कमर में हाथ डाल उसे अपने ऊपर लेकर उसे डिपली किस करने लगता है। निशा कुणाल के इस एक्शन को देख हैरान रह जाती हैं। कुणाल निशा को छोड़कर उसके सूजे हुए होठों को अपने अंगूठे से सहलाते हुए उसे अपनी सर्द भरी आवाज में बोलता है, बीवी अपनी हब्बी का नींद में फायदा उठाना अच्छी बात नहीं। कुणाल के ऐसे बोलने से निशा सकपका जाती है और बोलती है, कौन फायदा उठा रहा था, मैं तो तुम्हें गुड मॉर्निंग किस दे रही थी। निशा के ऐसे जवाब देने से कुणाल मुस्कुरा उठता है और अपनी पकड़ निशा पर कसते हुए उसे प्यार से बोलता है, अगर ऐसी मॉर्निंग रोज होगी तो मैं रोज देर तक सो सकता हूँ। वैसे तुम्हारे लिप्स बहुत स्वीट है, इस वजह से मेरी सुबह भी बहुत स्वीट हो गई है। कुणाल की बातें सुन निशा शर्मा जाती है और उसकी बाहों से छूटने के लिए कसमसाते हुए बोलती है, छोड़ो मुझे फ्रेश होना है, मुझे भी ऑफिस आना है, लेट हो जाएगा। इतना बोल निशा कुणाल की पकड़ से छूटते हुए वहां से बाथरूम की तरफ जाने लगती है। निशा ने कुणाल की शर्ट पहनी थी जो कि निशा के थाई तक आ रही थी। कुणाल निशा को ऐसे देख जल्दी से उठ उसे पीछे से हग करते हुए बोलता है, आज के बाद तुम मेरी शर्ट ही पहनोगी, मेरे सामने तुम मेरी शर्ट में बहुत हॉट लगती हो। और रही बात लेट होने की तो हम दोनों साथ में शॉवर लेंगे ताकि हम जल्दी रेडी हो जाए। इतना बोल कुणाल निशा को बात करने का टाइम नहीं देता और उसे उठा के बाथरूम में चला जाता है। कुणाल ने ये सब इतना जल्दी किया कि निशा उसे कुछ बोल ही नहीं पाई। पूरे दो घंटे बाद दोनों बाथरूम से बाहर आते हैं। कुणाल के चेहरे पर एक सेटिस्फाइड स्माइल दी तो वही निशा उसे घूरे जा रही थी।
कुणाल निशा को नीचे उतरते हुए बोलता है, बीवी इतना गुस्सा अच्छा नहीं। तुम गुस्से में और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखाती हो, तुम ऐसे ही गुस्सा करोगी तो मैं फिर खुद को रोक नहीं पाऊँगा। कुणाल की बातें सुन निशा गुस्से से उसे दूर धकेलते हुए बोलती है, जाओ यहाँ से मुझे तैयार होने दो, मैं नीचे आ जाऊँगी ब्रेकफास्ट के लिए। निशा के ऐसे बोलने से कुणाल हँसते वहाँ से चला जाता है। थोड़ी देर बाद निशा नीचे आती है तो दोनों ब्रेकफास्ट कर अपने अपने कार से ऑफ़िस के लिए चले जाते हैं। ऑफ़िस में निशा कुणाल से पहले पहुँचा जाती है, वो जैसे ही अपने फ्लोर पर आती है उसे वहाँ रिया दिखाई देती है। रिया को देख निशा को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन फिर वो कुणाल की बात याद कर खुद के गुस्से पर कंट्रोल कर अपना चेहरे के एक्शन को छुपा लेती है और अपनी डेस्क पर बैठ जाती है। जब रिया निशा को वहाँ देखती है थोड़ा हैरान हो जाती ही, लेकिन फिर खुद को नॉर्मल कर वो निशा के पास चले के आ जाती है और फिर थोड़ा एटीट्यूड से बोलती है, हाय निशा, कैसी हो? इतने दिन कहा थी कुणाल कितना परेशान था तुम्हारे लिए। रिया की एक्टिंग देख निशा मन में सोचती है, इसको किसी टीवी ड्रामा में होना चाहिए था, इसको बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिलता। निशा अपने सोच में थी कि रिया फिर से बोलती है, क्या हुआ, मैंने कुछ गलत कहा? वो कुणाल मेरी तबीयत ठीक नहीं थी इसीलिए तुम्हारे पास नहीं आया। मुझे माफ करना, मैं तुम दोनों के बीच नहीं आना चाहती। वो आगे कुछ बोल पाती कि वहाँ एक कड़क आवाज़ सुनाई देती है, क्या हो रहा है यहाँ? कुणाल की आवाज़ सुन दोनों पीछे देखती है तो वहाँ कुणाल बिना किसी भाव के खड़ा था, उसके चेहरे से पता ही नहीं चल रहा था कि उसके मन में क्या चल रहा है। रिया कुणाल को देख फिर से इनोसेंट मन कुणाल के पास जाने लगती है। कुणाल उस इग्नो का अपने केबिन में चला जाता है। रिया उसके पीछे चली जाती है। निशा को गुस्सा तो बहुत आ रहा था लेकिन वो कुछ नहीं कर पाती। कुणाल अपने केबिन में जाकर अपने चेयर पर बैठ जाता है। रिया उसके पीछे पीछे उसके केबिन में आ जाती है। कुणाल अपने हाथ में एक फ़ाइल लिए पढ़ रहा था। रिया के केबिन में आते ही उसे बिना देखे कुणाल अपनी सख्त आवाज़ में उसे बोलता है, तुम यहाँ क्या कर रही हो? कुणाल की इतनी कड़क आवाज़ सुन रिया थोड़ा डर जाती है, लेकिन फिर खुद के डर को कंट्रोल कर अपने चेहरे पर मायूसी लेट हुए बोलती है, तुम कल नहीं आए और फिर आज मुझे डिस्चार्ज मिल गया और मैं तुम्हें बहुत मिस कर रही थी, इसीलिए मैं तुम्हें मिलने आ गई। रिया की बातें सुनने के बाद भी कुणाल उसे नजरें उठाकर नहीं देखता तो रिया अपने निचले होठ को काटते हुए आगे बोलती है, क्या कल तुम्हारी बीवी वापस आ हो इस वजह से तुम नहीं आए? क्या तुम दोनों मेरी वजह से झगड़ा हो गया है? अगर ऐसा है तो मैं तुम्हें मिलने नहीं आऊँगी, मैं तुम दोनों के बीच नहीं आऊँगी।
रिया की बातें सुन कुणाल अपनी फ़ाइल बाजू में रख रिया को देखता है और फिर बोलता है, ऐसा कुछ नहीं है, कल मेरी इम्पोर्टेंट मीटिंग्स थी, इसलिए मैं तुम्हें हॉस्पिटल से लेने नहीं आया और आज भी मैं बहुत बिज़ी हूँ, इसलिए तुम वापस जाओ और आराम करो, मेरे पास जब टाइम होगा तब मैं आ जाऊँगा तुम्हें मिलने। कुणाल इतना बोलता ही है कि उसके केबिन का डोर नॉक होता है और निशा अंदर आ जाती है। बिना कुणाल की परमिशन निशा को अंदर आते देख रिया को थोड़ा गुस्सा आता है, लेकिन वो खुद के गुस्से के ऊपर काबू कर चेहरे पर एक झूठी मुस्कान लिए निशा से बोलती है, मिस निशा कुणाल की wife है, इसका मतलब ये नहीं कि तुम बिना कुणाल के परमिशन के ऐसे ही अंदर आओ, हम दोनों कुछ ज़रूरी बात कर रहे थे। रिया के ऐसे बोलने से निशा उसे एक कोल्ड लुक देती है और फिर बिना किसी भाव के बोलती है, मिस रायचंद आपने सही कहा, ये ऑफ़िस है, यहाँ पर्सनल मैटर्स डिस्कस नहीं करते हैं और आप किसी मीटिंग के लिए तो नहीं आई है तो आप जा सकती है, आज हमारे सिर तो बहुत बिज़ी है, आपसे फिर कभी बात करेंगे। निशा की बातें सुन रिया की बोलती बंद होती है। वो निशा को एक थप्पड़ लगाना चाहती थी, लेकिन कुणाल के सामने अच्छे बनाए रहने के लिए वो खुद को कंट्रोल कर कुणाल की तरफ़ देखती है, लेकिन कुणाल कुछ नहीं बोलता, जिसे देख रिया को और गुस्सा आता है। रिया कुणाल से अपनी नाजुक आवाज़ में बोलती है, कुणाल मैं तो यहाँ सिर्फ़ तुमसे मिलने आई थी, मुझे नहीं मालूम था कि तुम्हारी बीवी मुझे गलत समझ लेगी। रिया के ऐसे बोलने कुणाल कुछ बोल पाता उससे पहले निशा रिया की बातों को इग्नोर कर कुणाल से बोलती है, कुणाल घर से मॉम का कॉल आया था, वो तुम्हें कॉल कर रही थी लेकिन तुम्हारा फ़ोन बिज़ी आ रहा था, इसीलिए उन्होंने मुझे कॉल कर कहा है कि अभी भाई ने सबको घर पर बुलाया है, सबको आज डिनर के लिए। निशा की बात सुन कुणाल उसे बोलता है, ठीक है तुम मेरे आज कौन सी मीटिंग्स है और उनका टाइम बता दो। कुणाल के ऐसे बोलने से निशा उसे घूरते हुए बोलती है, ठीक है सर, मैं अभी अमित सर से लेकर आती हूँ। इतना बोल निशा वहाँ से कुणाल और रिया को घूरते हुए बाहर चली जाती है। निशा के जाते ही रिया कुणाल को अपना इनोसेंट लुक देते हुए बोलती है, कुणाल तुमने तुम्हारी बीवी से कुछ क्यों नहीं कहा, वो मुझे कितना कुछ बोल गई। रिया के ऐसे बोलने से कुणाल उसे बिना देखे अपने फ़ाइल ने देखते हुए बोलता है, तुम यहाँ क्यों आई, मैंने तुमसे कहा था निशा को गुस्सा बहुत आता है और वो तुम्हें देख गुस्सा हो जाएगी, फिर भी तुम यहाँ आई और उसे बोलने लगी। कुणाल के ऐसे बोलने से रिया अपने आँखों में आँसू लाते हुए बोलती है, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, मैंने तुम्हारी जान बचाने के लिए शादी से चली गई, लेकिन फिर भी तुम मुझे ऐसे कैसे ट्रीट कर सकते हो। इतना बोल वो कुणाल की बिना बात सुने वहाँ से भाग जाती है। कुणाल उसे जाते देखता है और फिर अपने काम में बिज़ी हो जाता है।
रिया के जाने के थोड़ी देर बाद निशा कुणाल के केबिन में आ जाती है और कुणाल को उसके मीटिंग के बारे में बताती है। कुणाल निशा को गौर से देख रहा था। निशा कुणाल को मीटिंग के बारे में इन्फॉर्म कर वहाँ से जाने लगती है। तो कुणाल उसे रोकते हुए बोलता है, मिस निशा मेरे लिए एक ब्लैक काफ़ी ले आइए जैसे मुझे पसंद है। कुणाल की बात सुन निशा का मुँह बन जाता है और वो वैसे ही कुणाल के केबिन से बाहर आकर पेनेट्री की तरफ़ जाकर कुणाल के लिए कॉफ़ी बनाने लगती है। पेनेट्री में दो एम्प्लॉय खुद के लिए टी बनाते हुए बातें कर रही थी। उनमें से एक लड़की दूसरी को बोलती है, तुम्हें पता है आज मैंने हमारी बॉस की एक्स गर्लफ्रेंड को देखा, शायद वो बॉस से मिलने आई थी। तो दूसरी एम्प्लॉय उससे बोलती है, लेकिन बॉस की तो शादी हो गई है ना और वही उनकी गर्लफ्रेंड थी। उसके ऐसे बोलने से पहली एम्प्लॉय बोलती है, तुम्हें नहीं मालूम उनकी गर्लफ्रेंड शादी से भाग गई थी, इसीलिए बॉस अपने फैमिली की रेपुटेशन बचाने के लिए किसी और से शादी की है, अब वो कौन है ये किसी को नहीं मालूम। ये सब सुन वो दूसरी एम्प्लॉय उससे बोलती है, वैसे तुम्हें ये सब कैसे पता और इस बारे में कोई न्यूज क्यों नहीं आई? तो वो पहली एम्प्लॉय बोलती है, मैंने गलती से अभिनव सर की और अमित सर की बात सुनी थी, इसीलिए मुझे पता चला, लेकिन ये बात कंपनी से बाहर नहीं जानी चाहिए वरना हमारी जॉब खतरे में आ सकती है। उन दोनों की बातें सुन निशा का गुस्सा और बढ़ जाता है और वो उनको गुस्से में बोलती है, तुम यहाँ काम करने आती हो या अपने बॉस की पर्सनल लाइफ के बारे में गॉसिप करने? अगर किसी ने सुन लिया तो अभी भी तुम्हारी जॉब खतरे में पड़ सकती है। निशा को वहाँ देख दोनों चौंक जाती है और फिर थोड़ा घबराते हुए बोलती है, सॉरी मिस निशा, आगे से हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे, आप बॉस से कुछ मत बोलिए। निशा उन दोनों को एक बार देख कुणाल की कॉफी लिए वहाँ से चली जाती है। वो दोनों उसे गुस्से से और थोड़ा जलन भरी नजरों से देखती है। निशा अमित की असिस्टेंट बनने की वजह से कंपनी में बहुत सारी लड़कियाँ उससे जलती थी और उसे हमेशा अजीब नजरों से देखती है, लेकिन निशा हमेशा उन्हें इग्नोर करती है। निशा कॉफी लेकर कुणाल के केबिन में आती है तो देखती है कि कुणाल अकेला है और अपने काम में बिजी है। निशा कुणाल के टेबल के पास आती है और फिर टेबल पर कॉफी रख कुणाल से बोलती है, सर आपकी कॉफी। इतना बोल वो वहाँ से जाने लगती है। कुणाल उसे जाता देख अपने करीब खींच लेता है और उसे अपनी गोद में बिठा लेता है। निशा कुणाल के गोद से नीचे उतरने की कोशिश करते हुए बोलती है, छोड़ो मुझे। विस्मयादिबोधक चिन्ह। मुझे जाना है सर, आपका मेरे साथ ऐसा बिहेव करना शायद आपकी गर्लफ्रेंड को पसंद ना आए।
आज के बाद मुझे नॉक कर परमिशन लेकर आना पड़ेगा। कुणाल निशा की ऐसी बातें करते देख मुस्कुराकर उसके नेक पे किसकर उसे छेड़ने के अंदाज में उसे बोलता है, हम। मेरी बीवी को अब जलन हो रही है। वैसे तुम जलन में भी बहुत हॉट लगती हो। कुणाल के ऐसे बोलने से निशा उसे घूरते हुए बोलती है, छोड़ो मुझे। मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी है। इतना बोल निशा जाने को होती है कि कुणाल उसे टाइटली अपनी बाहों में जकड़ लेता है और उसके नेक पे किस करने लगता है। निशा कुणाल के किस करने से उसकी बाहों में पिघलने लगती है। कुणाल निशा के नेक पे किस करते हुए उसके कानों में अपनी गर्म साँसें छोड़ते हुए उसे अपनी सर्द आवाज में बोलता है, बीवी तुम गुस्सा मत करो। मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा हूँ और किसी का नहीं। कुणाल की बातें सुन निशा थोड़ा गुस्सा करते हुए उसे बोलती है, अपनी गर्लफ्रेंड को काबू में रखा करो, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं वो मुझ पे ऐसे हुकूमत दिखाए।